कुम्भ राशी, सूर्य जिस राशी में प्रवेश करेंगे, वो राशी है कुम्भ राशी, तो सबसे ज्यादा जो प्रभाव पड़ेगा, वो कुम्भ पर पड़ेगा, कैसा प्रभाव होगा? अपने स्वास्थ का और अपने खान पान का विशेश द्यान रखियेगा, अपने सेहत को लेकर और खान पान को लेकर के विशेश सावधानी बनाए रखियेगा, आपके लिए जरूरी होगा, क्योंकि इस समय सेहत में दिक्कतें परिशान करेंगी, जैसे हड़ियों में दर्द होगा, चक्कर आएंगे, आखों से पानी गिरेगा, और पेट को लेकर मुश्किलें पैदा होंगी, तो अपने स्वास्थे और अपने खान पान का ध्यान रखियेगा, बेवज़ा के विवाद ना हो, बेवज़ा का तनाव ना हो, उससे बचियेगा, शान्ती रखियेगा, अगर आप शान्ती रखेंगे, तो बेवज़ा के विवादों से बचेंगे, बेवज़ा के तनावो से आपको छुटकारा मिलेगा देखिए काम का बोज अभी बढ़ा रहेगा उसके बहुत सारे कारण हैं एक तो साड़े साती है आपके उपर दूसरा सूरी का राशी परिवर्तन होने से सूरी शनी के साथ आ गए तो इस वज़ा से काम के बोज से आपको इस समय परिशानी हो स सकती है उसका ध्यान बनाए रखिएगा काम करिए क्योंकि काम टाला नहीं जा सकता काम रोका नहीं जा सकता लेकिन साथी साथ अपने आराम का भी ध्यान रखिएगा अपने रूटीन का भी ध्यान रखिएगा रोज शाम को अगर आप शनी मंत्र का जब करते हैं अगले एक महीने तक ओम शंग शने शराय नमहा इस मंत्र का अगले एक महीने तक अगर आप जब करते हैं तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा